नमस्कार दोस्तों मैं वाइबो आपका औरीजान एकड़े में स्वागत करता हूँ आज के वीडियो में यह जो कंपोनेंट है इसका सेक्शनल व्यू देखना है उसके साथ ही उसका और्थोग्राफिक फ्रेट व्यू टॉप यू साइड व्यू यह भी बता दूँगा अभी यह कंपोनेंट मैंने ड्राउ कैसे किया वो देखेंगे सबसे पहले सबसे पहले मैंने क्या किया यह जो हाइलाइट वाला पोरिशन है वो प्रोफाइल बनाया फिर उसको क्या किया मैंने यहां पे एक्स्टूड किया ठीक एक्स्टूड करने के बाद मैंने next step में क्या किया ये जो सर्फेस है ये सर्फेस पर मैंने plane लिया और इस पर क्या क्या ये sketch बनाया ये sketch बनाने के बाद उसको extrude करके उसको extrude किया ठीक यह पार्ट को मैंने यहां पर extrude किया फिर उपर वाला plane का reference लेके यह cylinder circle बनाए और circle को क्या क्या मैंने यहां पर extrude किया अभी यहां पर दो rib है यहां पर और यहां पर एक rib है वो में निकाल नहीं पाया हूँ फिर भी adjust कर लिए अभी इसका आपको फ्रेंट वू दिखेगा कैसे आपको फ्रेंट वू देखने के लिए क्या करना पड़ेगा यह आइसोमेट्रिक व्यू है उसको क्या करना पड़ेगा आपको आपके सामने ऐसे लाना पड़ेगा 90 डिग्री में 90 डिग्री में लाने के बाद आभी आपको स इस दारेक्षिन में किया है, तो आपको क्या करना है, यह प्रोफाइल सबसे पहले निकाल लेना है, फिर एक सेंटर लाइन बना लेना है, सेंटर से फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर यह रेक्टैंगल बना लेना है, लेकिन अभी दिखता गया नहीं इसमें, अगर आप फ उसके साथ ये लाइन भी आपको नहीं दिखता है, ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन, ठीक है, अभी इसमें फ्यूजर में एक प्रोविजन है कि अगर आप यहाँ पे जाके उसको बोलते हो, विज्वाल स्टाइल में, शेड़ेट विध हिडन अजेस, तो वो आपको क्य के लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो अबजेक्ट है, इसको क्या करना पड़ेगा, आपको exact आपके सामनी क्या करना पड़ेगा, 90 डिग्री ऐसे टर्न करना पड़ेगा, जब इसको 90 डिग्री टर्न करोगे, तो यहाँ पे क्या दिखेगा, एक रेक्टेंगल दिखेगा, और यहाँ पे आपको एक rectangle निकालना है और फिर यहाँ पे circle और यहाँ पे क्या आएंगे ribs आएंगे अभी यह हो गया front view, top view, side view के लिए क्या करने है आपको right hand side से यहाँ से right hand side से देखना है तो वो कहा जाएगा आपके front view के left hand side में जाएगा तो side view में क्या दिखेगा आपको सबसे पहले यहाँ पे यह जो square वो निकाल लो फिर यहाँ पे यह जो C है वो निकालके इसके उपर cylinder निकाल दो अभी इसके अंदर दिखता क्या क्या नहीं है यह जो अंदर वाला portion है ना यह अंदर वाला dotted line वाला portion वो नहीं दिखाए देता है वो आपको निकालना है यह उपर का line ठीक